हेलो फ्रेंड स्वागत आप सभी का हमारे चानल चलो फिल्म सुने में आज मैं एक्स्प्लेंड करने जा रहे हैं 2016 में आई फ्लाइट क्रू को इसकी IMDb रेटिंग है 6.7 आउट ओफ 10 जो की शायद उतनी अच्छी नहीं है पर इसे 85% Google users ने लाइक किया है और इसकी स्टोडी बहुत अच्छी है और अगर आप हमारी वीडियोस देखते हैं और आपको पसंद आती है तो प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो डाले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए तो लाइट रोल अप दे इंट्रो और चलो फिल्म सब्सक्राइब मुवी की स्टार्टिंग में हम वीवर्स मैकोई को देखते हैं मैकोई एक आर्मी एरफोस में होता है जहां उसे एक कारगो प्लेन को लेकर एक ऐसी जगे पर जाना था जहां पर बहुत सारे पीड़ित और बच्चे थे और इस प्लेन में उनके लिए बहुत सारा खाना और समान था अब जब वो लोग जा रहे होते हैं तब ही मैकोई का सीनियर आता है और बोलता है कि तुम्हें अपने साथ दो नई गाड़ियां भी लेके जानी है ये वहीं पर होने वाली एक शादी के लिए है और इने कुछ भी नहीं होना चाहिए अब जब ये लोग प्लेन लेकर जाते हैं तब बहुत ज़्यादा तेज तूफान आने लगता है और इनका प्लेन सही से उड़नी रहोता है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा समान होता है तो अब मैकोई का सीनियर बोलता है कि हम वो लोगों के लिए खाना और बाकी सारा समान उसे फेक देते है जबकि मैकोई का कहना होता है कि हमें कार को फेक देना चाहिए पर इस पर उसका सीनियर नहीं मानता तो अब मैकोई अपनी पوزिशन छोड़के बाहर जाता है और अपने क्याप्टन की बात बिना माने वो वहां से कार को फेकवा देता है जिसकी वज़े से उसे एरफोस से निकाल दिया जाता है असल में मेकोई एक बहुत ही जिद्धी लड़का होता है जो कि अपनी मर्जी का मालिक होता है और वो सिचुएशन के हिसाब से बिलकुल सही डिसिजिन लेता है पर इस चकर में वो कई बार रूल तोड़ देता है और इसी लिए इससे पहले उसे आर्मी से भी निकाला जा चुका है अब यहां से निकल कर वो अपने डाट के पास आता है उसके डाट अपने टाइम पर एक बहुत बड़े पाइलिट थे तो पहले दो मेकाई को थोड़ा सा डाटते हैं पर बाद में वो अपने सोर्से से बात करके मेकाई की जॉब एक एरलाइन्स कंपनी में लगवा देते हैं बदलब अभी तक उसकी जॉब नहीं लगी होती है उन्होंने बस टेस्ट तक के लिए उसका सेलेक्शन करवा लिया होता है अब अगर वो टेस्ट में पास होता है तो उसकी जॉब लग जाएगी तो अब नेक्स सीन में मेकाई उसी एक्जाम के लिए जाता है जहाँ पर उसकी एक्जामनर का नाम होता है लियोनिट लियोनिट एक बहुती स्ट्रिप्ट आफिसर होता है जो कि हमेशा रूल्स को फॉलो करता है अब वो टेस्ट लेने के लिए एक मशीन में बैठते हैं जिसकी स्क्रीन पर आस्मान जैसा इंवायर्मेंट प्रोजेक्ट हो रहा होता है तो अंदर बैठे हुए लोगों को यही लगेगा कि वो लोग सच में किसी प्लेन में बैठे हैं यहाँ पर मैकॉई अपने टेस्ट में बहुत ज़्यादा अच्छा कर रहा होता है पर वो लियोनिट की कोई भी बात नहीं मान रहा होता वो कहता है कि मैं अपनी मर्जी से चलता हूँ और यह सुनने के बाद लियोनिट जान बूच कर उसके लिए मुश्किले बढ़ा देता है और वो प्रॉब्लम इतनी ज़ादा बढ़ा देता है कि एंड में मैं कोई अपने एक्जाम में फेल हो जाता है और इसलिए उसे वहाँ से निकाल दिया जाता है पर जब वो चला जाता है तो लियोनिट के कलीक्स उसे बोलते हैं कि तुमने उसे जैसी सेचुएशन में डाला था वहाँ से तुम खुद भी निकलनी पाते और वो बहुत अच्छा कर रहा था पर तुमने जानबूच कर उसका एक्जाम टफ कर दिया क्योंकि तुम्हें पसंद नहीं है कि तुम्हारे सामने कोई और बोले ये सुनने के बाद लियोनिट बोलता है कि ठीक है वही सेम अटमोसफेर मेरे लिए लगाओ और मैं प्लेन को अच्छे से लैंड करके दिखाता हूँ इसके बाद लियोनिट ट्राइब भी करता है और उसका प्लेन भी क्रेश हो जाता है दूसी तरफ यहां से बाहर निकल कर मेकौई को एक लड़की मिलती है जिसका नाम होता है सेंडरा वो सेंडरा की कार निकलने में उसकी हल्प करता है और बाद में उसे स्टेशन तक जाने के लिए लिफ्ट मांगता है जब उलग स्टेशन की तरफ जा रहे होते है तब ही रास्ते में मेकौई को कॉल आता है और call पे उसे पता चलता है कि उसे select कर लिया गया है पर वो अभी permanent नहीं होता है वो अभी एक trainee होता है और जिसको training देने का काम लियोनिट का होता है तो हम next scene में हम McCoy को देखते हैं जो कि pilot के uniform में होता है और अब से उसका काम होता है कि जिस भी flight में लियोनिट जाएगा as a pilot उसी flight में वो भी pilot number 2 बन के जाएगा और लियोनिट उसकी हर flight के बाद उसके लिए एक report तयार करेगा और end में उसी report के अधार पर उसका selection किया जाएगा permanent pilot के लिए अब उनकी पहले उड़ान के बारी आती है अब क्योंकि मैकॉय ने हमेशा से आर्मी के प्लेन उड़ाए है इसलिए वो बहुत ही fast उड़ाता है जिससे कि वहाँ पर बैटे सारे passengers बहुत ज़दा डर जाते हैं तो इस flight के बाद लियोनिट उसे डाटता है वो बोलता है कि तुम common लोगों को plane में लेकर जा रहे हो किसी आर्मी वालों को नहीं तो मैकॉय उसे sorry बोलता है अब ऐसी ये लोग अपनी अगली flight में होते हैं जहाँ पर उनके सामने बहुत तेज बादल होते हैं और आगे कुछ भी दिखनी रहा होते हैं पर अचानक से मैकॉय को अपने आपी सामने एक plane नजर आ जाता है और वो बिना किसी को कुछ बताए अचानक से अपने plane को turn कर देता है जिससे plane का balance बिगर जाता है अब क्योंकि सामने आने वाला plane लियोनिट को नहीं दिख रहा था इसलिए उससे ऐसा लगता है कि एक बार फिर से मैकोय ने बिना किसी को बताए अपनी मर्जी से चलना पसंद किया और rules तोड़ दिये तो वो इस बात के लिए मैकोय को बहुत डारता है पर जब वो लोग land करते है तब control room का एक pilot उने बताता है कि सामने से एक दूसरा pilot आ रहा था जिसने बिलकुल भी ध्यान नहीं दिया और अगर तुम इतनी जल्दी अपने plane के direction change नहीं करते तो तुम दोनों का ही plane आपस में लड़के crash हो जाता ये सुनने के बाद लियोनिट मैकोय से थोड़ा सा इंप्रेस हो जाता है इसके बाद लियोनिट अपने घर आता है घर पे उसका एक बेटा होता है उसके बेटे का नाम होता है Valora और उसकी अपने बेटे से बिलकुल भी नहीं जमती दूसी तरफ मैकोय लगाता ट्राय कर रहा होता है सेंडरा को इंप्रेस करने के लिए और फाइनली वो दोनों रिलेशन्चिप में आ जाते है अब ऐसी ये लोग अपनी एक और फ्लाइट में जाते है जहाँ पर इनका काम होता है कि दूसी जगे पर कुछ रफ्यूजीज होते है उन्हें उन लोग को बचा के लानता पर यहाँ पर जब लोग इस जगे पर लैंड करते है तो वहाँ की आर्मी इन लोगों को सिर्फ फॉरिनर्स को लेकर जाने को बोलती है मलब की वो सारे रफ्यूजीज जो वहीं पर रहते हैं वो उन्हें वहाँ से लेकर नहीं जा सकते जो की बहुत गलत होता है मैकोई इसके खिलाफ होता है पर लियूनिट उसे शान्त करा देता है अब जब वो लोग अपना प्लेन लेकर जा रहे होते है तो वहीं के जो भी लोकल्स होते हैं वो सब लोग उनके प्लेन के पीचे भाग रहे होते है और उनसे मदद मांग रहे होते है और उन्हें ऐसा भागता देख बहुत सारे आर्मी वाले उन पर फाइरिंग शुरू कर देते है जिससे की कुछ की तो वहीं पर डेत हो जाती है ये सब देख के मैकोई को बहुत गुस्ता आता है और वो जब गुस्ते में फ्लाइट लेका घर वापस आता है तब वो घर पे आकर सेंडरा से भी बहुत ज़ादा जगड़ा कर देता है और उन दोना का रिलेशनशिप तूट जाता है अब इसके बाद बोलोग अपनी नेक्स फ्लाइट में होते है जहां पर उनकी फ्लाइट में एक काफी पावरफुल और फेमस इंसान आता है और वो बोलता है कि उसे ब्रैंडी चाहिए पर क्योंकि फ्लाइट टेक आफ करने वाली होती है तो उसे मना कर दिया जाता है तो इस पर वो बत्तमीजी शुरू करने लगता है और उसने हाथ में अपने एक सिग्रेट भी पकड़ी होती है तो उनी का एक क्रू मेंबर एंडू उसे सिग्रेट बुजाने के लिए बोलता है पर इस पर वो एंडू को ही पंच मार देता है अब ये सारी बाते एर होस्टेस आकर मैं कॉय को बता देती है कि हमारे एक स्टाफ मेंबर को एक पैसेंजर ने पंच मार दिया है और ये सुनने के बाद मैं कॉय को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो बाहर आके जग्रा शुरू कर देता है और बाकी बैटे पैसेंजर इस सब की वीडियो बना लेता है और ये वीडियो वाइरल हो जाती है और साथी में उनका प्लेइन भी टेक ओफ नहीं कर पाता क्योंकि वहाँ पर जगड़ा शुरू होने लगता है इसलिए लियोनिट प्लेइन को वापस ले आता है अब ये सब होने के बाद मैकोई ये जौब भी छोड़ देता है दूसी तरफ लियोनिट का सीनियर लियोनिट के ओपर बहुत ज़ादा गुस्सा कर रहा होता है पर इस पर लियोनिट बोलता है कि मैकोई ने जो भी किया वो बिल्कुल सही था और वो एक कमाल का पाइलिट है हम लोग भले ही रूल्स पर चलते हो पर वो अपने दिमाग से चलता है और हमेशे सही डिसिजिन लेता है इसके बाद उसका सीनियर बोलता है कि हमारे प्लेन को प्राइवेटली हायर किया गया है और तो में दो पाइलिट के साथ वहाँ पर जाना है और ये पूरे एक मन्त की ट्रिप होगी तो लियोनिट बोलता है कि मैं मैकॉय के बिना नहीं जाओंगा इसलिए अब मजबूरी में उनकी कमपनी को एक बार फिर्स मैकॉय को हायर करना पड़ता है अब उनकी इस ट्रिप पे जाने वाली टीम में मैकॉय होता है सेंडरा होती है लियोनिट होता है और एंड्री होता है और साथ में कुछ एर होस्टेस होती है यहाँ पर लियोनिट अपने बेटे वैलेरा को भी साथ में लेकर जाता है उसे ऐसा लगता है कि अगर वो थोड़ा टाइम उपने बेटे के साथ स्पेंट करेगा तो ऐसा हो सकता है कि उनका रिलेशन थोड़ा सुधर रहे है अब जब वो लोग अपनी प्लेशन से जा रहे होते हैं तभी उन्हें एक नियूज मिलती है कि उनके पास में ये एक आईलेंड है जहाँ पर एक बहुत बड़ा ज्वाला मुखी है और वहाँ पर अर्थ कोया काने वाला है और उस जेगा पर बहुत सारे लोग फसे हुए हैं तो अब इनका प्लेशन उसी आईलेंड पर लैंड करता है जहाँ कि हालत बहुत ज़्यादा बुरी होती है यहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं जिनके डेथ हो चुकी होती है और बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा घबराए होते हैं और वहाँ का ज्वाला मुखी भी कभी भी फट सकता है तो यहाँ पर land करने के बाद मैं कॉई यहाँ के control room में देखने जाता है अब जब वो control room में होता है तभी वहाँ पर अचानक से अर्थक्याक आने लगता है जिसे कि वो पूरा control room टूटने लगता है तो मैं कॉई वहाँ से कुछ लोग को निकालता है और जैसे तैसे खुद भी निकल कर बाहर आता है यह जगे एक एरपोर्ट होती है तो यहाँ का क्याप्टन आकर लियोनिट से बोलता है कि अभी कुछ लोग और फसे हुए हैं उपर जो की बस से नीचे आ रहे हैं और हमें सब को लेकर यहां से निकलना होगा पर अर्थ को आकाने के वह जैसे वहाँ पर लैंसलाइड हो जाता है तो बीच के रास्ता बंद हो जाता है तो मतलब कि अब जो भी लोग बस से आ रहे होते हैं वो बीचे ही फस जाते हैं तो मैकॉई बोलता है कि वो जाएगा और उन लोगों को लेकर आएगा अब मैकॉई के साथ वैलेरा और एंड्रू भी उसके साथ में जाते हैं उसकी मदद करने के लिए तो वो लोग दो बस लेते हैं और पहार पे चड़ना शुरू कर देते हैं ज इतना जदा लवा आ जाता है कि उसके पूरे टायर पिघलने लगते हैं और बस में आग लग जाती है तो अब लियो निट अपनी बस को उसकी बस के एकदम पास लेकर आता है और अपना सामने वाला शीशा तोड़ देता है और फिर पीछे से उसकी बस के सारे पैसेंजर्स को अपनी बस में ट्रांसफर करता है और फिर उसकी बस में भी आग लग जाती है तो फिर वो लोग उसकी बस से भी पीछे से निकल जाते हैं और अब दोनों ही बस बरबाद हो चुके होती है तो वो लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग पीछे वाले रास्ते से गूम कर प पर बाद हो रही होती है यहां पर उनके पास दो रनवे होते हैं एक रनवे टूटा होता है तो अब वो टूटकर इतना चोटा हो गया होता है कि वहां से एक बड़ा सा प्लेन टेक ओफ नहीं कर सकता और दूसरे वाले रनवे पे पूरी आग लगी होती है यहां पर कोई और एक दूसरे plane को उड़ाने की कोशिश करता है और वो उसे उसी टूटे वाले runway से ले कर जाता है पर वो plane पूरे blast हो जाता है और उस plane के अंदर जितने भी लोग बैठे होते हैं उन सब के death हो जाती है तो अब leonid वहाँ पर देखता है कि वहाँ पर एक छोटा सा कारगो प्लेन है जो कि उस तूटे वे रनवे के उपर से होकर जा सकता है तो लियोनिट सब को उसी कारगो प्लेन के उपर बिठा देता है और अब वो इंतिजार कर रहा होता है मैं कोई अपने बेटे उन सभी लोगों का पर जब वो देखता है कि वहां से कोई भी नहीं आ रहा है और उपर से तेजी सालावा नीचे बहता हुआ आ रहा है तो वो लोग ऐसा मान लेते हैं कि ऐसा हो सकता है कि उपर उनकी बस का भी आक्सिडेंट हो गया हो और अब इत्ते सारे लोगों को बचाने के लिए मजबूरी में लियोलिट को अपने बेटे को वहीं पर छोड़ना पड़ता है और वो छोटा वाला कारगो प्लेन लेकर वहां से निकल जाता है दूशी तरव मैकोई और बाकी सारे पैसेंजर्स जैसे तैसे भाग कर एरपोर् लगी थी वहां पर एक बहुत बड़ी पानी की टंकी थी और क्योंकि लावा लगा तार उस रोट पर फैल रहा था तो दीरे-दीरे करके वो टंकी गिरने वाली थी तो मैकोई अपने प्लेन को उसी रनवे से लेकर जाता है और टंकी गिरकर तूटने की वजह से वहां पर बहुत थोड़े मिनट के लिए सारी आग शान्त हो जाती है और वो उसी वक्त वहां से निकल जाते हैं और टेक आफ कर जाते हैं पर टेक आफ करने के बाद भी उनके एक इंजन में आग लग जाती है तो मैं कोई उस इंजन को स्लो करता है ताकि वो बुझ जाए अब जब कोई एक उंजन को बुझाता है तब तक दूसरे वाले इंजन में भी आग लग जाती है तो वो जैसे तैसे करके दूसरे वाले इंजन को भी बुझा लेता है पर अब दोनों इंजन में राग जम चुकी होती है इसलिए बहुत ज़्यादा देर तक इस प्लेन को उड़ानी अब दूसरे तरब कन्ट्रोल रूम में हर किसी को यह सारी प्रॉब्लम पता होती है और सब लोग बोल रहते हैं कि पासमे एक रनवे है जहाँ पर तुम लोग लैंड कर सकते हो बहाँ पर उपस्रूपर नीचे आजएगा अब क्योंकि ये दोनों ही प्लेन पानी के ऊपर उड़ रहे होता है मतलब समुद्र के ऊपर तो वो वहाँ पर प्लेन लैंड नहीं कर सकते और दूसरे कार्गो प्लेन में इतना फ्यूल नहीं है कि वो रन्वे तक बहुँच सके तो मैकोई एक प्लेन बताता है वो बोलता है कि हम अपने वाले प्लेन और कार्गो प्लेन दोनों को बराबर स्पीच से उड़ाएंगे और आगे पीचे करेंगे उसके बाद हम कार्गो प्लेन से एक केबिल लेंगे जो कि अपने प्लेन में करेक्ट करेंगे और फिर दर्वाजा खोल कर वहां से सारे लोगों को उस रोप के तुरू दूसरे प्लेन में ट्रांसफर करेंगे अब कंट्रोल रूम में बहुत सारे लोग इसके लिए मानते नहीं हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसकी होता है यहाँ पर आदे लोग होते हैं जो मैकोई के सपोर्ट में होते हैं और आदे लोग होते हैं जो मैकोई का सपोर्ट नहीं कर रहे होते हैं पर अब उनके पास और कोई रास्ता नहीं होता तो वो लोग ऐसा ही करने का प्लान करते हैं तो एंड्रियू जाकर अपने प्लेन का दर्वाजा खोलने की कोशिश करता है पर वो प्लेन का दर्वाजा खोलने रहा होता है यह लोग बहुत जादा कोशिश करता है लेकिन फिर भी प्लेन का दर्वाजा नहीं खोलता है तो अब मैकॉय को लगता है कि शायद अब कुछ न जाओगे जहाँ पर एक बड़े से दर्वाजे को तुम लोग खोल सकते हो और वहां से तुम लोगों को अंदर ला सकते हो वैसे यह फ्लोर को खोलना अलाउट नहीं होता है पर यहाँ पर सिचुएशन बहुत जादा इमर्जेंसी वाली होती है इसलिए उन्हें ऐसा करना बठा दिया जाता है और फिर रोप से उन्हें दूसी तरह बेजने लगते हैं यहाँ पर एंड्रू एक बेंट लगा के उसी दर्वाजे के पास बैठा होता है जो कि बहुत ज्यादा खतरनाक होता है और जब वो जाल आता है तब वो से पकड़ लेता है और उसमें से उन ल सकत्तरूल भी कबनte वाला ह कोता है अब यहाँ पर सिर्फ लिएड होता है और लिएड के साथ वोही कैप्टें होता है जो कि ईस आइलेंड पर रहता था पर अब तक वह दूट चुकत होता है तो अब उनके पास दूसी साव जाने का जालवाला रास्ता क्रस्ता होता है तो वो सब लोग बच जाते हैं इसके बाद उन्हें अपने प्लेन को लैंड कराना होता है पर यहाँ पर मैं कोई को रनवे दिखनी रहा होता है क्योंकि बहुत तेज बारिश हो रही होती है और बहुत जादा बादल होते है तो फिर वो रनवे देखने की कोशिश करता है और उसे रनवे दिख भी जाता है उसके बाद वो अपने प्लेन को स्लो करना शुरू करता है पर रनवे काफी पास होता है इसलिए प्लेन के वील्स, इंजिन, सब कुछ तूट जाता है और प्लेन बहुर दूर तक गिसरते हुए जाता है लेकिन वो क्राश नहीं होता और सब की जान बच जाती है ये लैंडिंग कुछ-कुछ वैसे ही होती है जैसा उसने एक्जाम में किया था पर तब वो इसमें फेल हो गया था पर आज वो प्राक्टिकल एक्जाम में पास हो गया अब इसके बाद मेकोई की वहाँ पर पर्मिनेंट जॉब हो जाती है और सेंडरा के साथ भी उसके रिलेशन वापस से अच्छे हो जाते है और इतनी सारी प्रॉब्लम को फेस करके आने के बाद अब लियोनिट का बेटा और इसके बीच में भी रिलेशन बहुत अच्छे हो जाते है और इसे के साथ ये फिल्म यहीं पर खत्म होती है अगर आपको मारे एक्स्प्रेंट पसंद आये हो तो प्लीज मारे वीडियो को लाइक करे, शेयर करे और मैं चानल को सब्स्राइब करे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ, बाबाई